जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आइए अब हम मार्गशीर्ष मास का 16वाँ अध्याय सुनते हैं। मार्गशीर्ष मास में अन्न, वस्त्र, जूता, छाता, गुड़, तिल का दान श्रेष्ठ बताया गया है। दान हमेशा योग्य जरूरतमंद व्यक्ति को देना चाहिए। दान करने का फल इस जन्म में ही नहीं, मरने के बाद परलोक में भी संचित रहता है। दही व चावल का दान करने से शुक्र दोष दूर होता है। रोज तालाब में मछलियों के लिए आटा या चावल के आटे की छोटी-छोटी गोलियां दान करने से घर में खुशहाली आती है। घर में अन्न धन के भंडार भर जाते हैं। अन्न, जल, घोड़ा, वस्त्र, शैया, तकिया, रजाई, गद्दा दान करने से मनुष्य के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। नमक का दान ब्राह्मण को करने से शुभ फल की प्राप्ति होती है। शुक्रवार के दिन नमक का दान करने से शुभ फलदायी होता है। गुड़ का दान करने से सूर्य ग्रह मजबूत होता है। सूर्य देव भगवान की कृपा बरसने लग जाती है। मंदिर में पीतल का घंटा दान करने से घर में सुख समृद्धि बढ़ती है। मंदिर में झाड़ू दान करने से घर में कभी दरिद्रता का वास नहीं होता। दान किसी भी चीज का करें, दान करने से धन घटता नहीं बल्कि बढ़ जाता है। जैसे किसान जमीन में कुछ बीज डाल करके गेहूं, चावला, बाजरे की फसल करता है तो उन्हें कई बोरियां भर कर फसल प्राप्त होती है। वैसे ही एक मुट्ठी दान कई कोटि गुना होकर वापस मिलती है। गाय, स्वर्ण, चांदी, रत्न, विद्या, कन्या, तिल, हाथी, घोड़ा, शैया, भूमि, अन्न, दूध, दही, इन वस्तुओं का दान करने वाला महादानी की श्रेणी में गिना जाता है। स्वयं जाकर दान करे वह सबसे उत्तम है। घर बुलाकर दान करे यह मध्यम फल होता है। तिल, कुशा, जल, चावल हाथ में लेकर जिस किसी भी चीज का दान करे वह अधिक पुण्य फल देती है। विद्या, ज्ञान, अभय दान सबसे उत्तम दान बताया गया है। अन्नदान, वस्त्रदान, विद्यादान, अभय दान, ये सभी मनुष्य को पुण्य भागी बनाते हैं। कन्यादान सनातन धर्म में सबसे सर्वोत्तम दान है। दान करने से ईश्वर का आशीर्वाद, मन की सुख शांति, घर में बरकत बढ़ती है। दान करने से अक्षय कोटि गुना फल प्राप्त होता है। जाने अनजाने में की गई गलतियां धुल जाती है। किसी को कड़वे वचन बोले हैं, किसी के दिल को ठेस पहुंचाया है तो वह भी धुल जाता है। किसी भूखे जरूरतमंद को भोजन खिलाना सबसे अधिक पुण्य का कार्य होता है। अगर कोई व्यक्ति गुप्त दान करना चाहता है तो उसे अनाथ आश्रम में जाकर चुपचाप भोजन के पैकेट का दान करना चाहिए। इस मास में व्रत करने, तीर्थों में जाकर स्नान करने, दान पुण्य करने से पूर्व जन्म के पाप धुल जाते हैं, प्रारब्ध नहीं भोगने पड़ते।
मार्गशीर्ष मास की हर तिथि महत्वपूर्ण है। इस मास में भगवान दामोदर के बारह नामों का जाप करने से पूर्व जन्म के कर्मों को धोया जा सकता है। जो इस मास में निस्वार्थ भाव से भगवान की पूजा करता है वह आवागमन के चक्र से छूट जाता है, उसे फिर गर्भगृह की पीड़ा का दुख नहीं उठाना पड़ता। चौरासी लाख योनियों के फेर से वह छूट जाता है। अगहन मास में माता लक्ष्मी का पूजन करने का विधान है। जो व्यक्ति इस मास में गुरुवार का व्रत करके भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का पूजन करता है, केले के पेड़ को सींचता है, घी का दीपक जलाता है, उसका घर धन धान्य से भर जाता है। इस मास में अगर सामर्थ्य है तो चांदी का दान करना चाहिए, इससे पुरुषत्व में वृद्धि होती है। अन्न दान से अभिष्ट फल की प्राप्ति होती है। इस मास में यमुना आदि पवित्र तीर्थों में तीन दिन स्नान करने से उस मनुष्य के जीवन भर के समस्त दुख छूट जाते हैं और इस जीवन के समस्त सुखों को भोग कर वह मरने के बाद पुण्य फल को पाता है। इस मास में केले के पेड़ की पूजा करने, विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी की पूजा करने से असीम अनुकंपा बरसने लग जाती है। पृथ्वी लोक में जीवन चक्र गाड़ी के पहियों की भांति चलता रहता है। जिसने इस पृथ्वी पर जन्म लिया है उसे एक न एक दिन मरना ही पड़ता है। मरने वाले को यमदूत अपने साथ यमलोकपुरी में लेकर जाते हैं, लेकिन पृथ्वी लोक से यमलोक के बीच की दूरी बड़ी ही कठिन और दुष्कर होती है। बीच में वैतरणी नदी आती है। हर जीवात्मा को वैतरणी नदी पार करनी ही पड़ती है। गरुड़ पुराण के अनुसार एक बार पक्षी राज गरुड़ ने भगवान हरि से पूछा कि हे प्रभु, मृत्युलोक और यमलोक में बीच वैतरणी नदी आती है, उसे हर जीवात्मा को पार करना ही पड़ता है, इसका क्या कारण है? कृपया आप विस्तार से बताइए। तब भगवान हरि गरुड़ से बोले कि हे गरुड़, पुण्य आत्मा वैतरणी नदी को सुलभता से पार कर लेता है, लेकिन पापी आत्मा को वैतरणी नदी पार करने में अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। पापी आत्मा के लिए यह वैतरणी नदी भयानक रूप धारण कर लेती है। उसका जल रक्त मलमूत्र से व्याप्त हो जाता है, मांस कीचड़ जहरीले कीड़ों से भर जाता है। जैसे पापी आत्मा वैतरणी नदी पार करने लगता है तो वैतरणी नदी का जल खोलते गरम तेल में बदल जाता है। नदी का रौद्र रूप रक्त कीटाणुओं वज्र के समान सूंड वाले जीवों से व्याप्त हो जाता है। नदी में घड़ियाल, मगरमच्छ, हिंसक मांस भक्षण करने वाले जानवरों से भर जाती है। पापी आत्मा वैतरणी नदी पार करते समय चीखते चिल्लाते हैं, मदद के लिए आवाज लगाते हैं, लेकिन उनकी वहां मदद करने वाला कोई नहीं होता। गरुड़ कुछ पापी लोग को तो उस वैतरणी नदी में ही पड़े रहना पड़ता है। जो पापी लोग अपने माता पिता, बड़े भाई, गुरु, वृद्ध जनों का अपमान करते हैं, धोखे से उनके धन को हड़प लेते हैं, उन्हें वैतरणी नदी में हिचकोले खाते रहना ही पड़ता है। जो सौतन स्त्रियां अपने पति की पहली पत्नी की संतान के साथ बुरा बर्ताव करते हैं, उन्हें तमोग नाम के कीड़े काटते हैं।
जो पुरुष अपनी पतिव्रता स्त्री के होते हुए पराई स्त्री का भोग करते हैं, उन्हें भी इस वैतरणी नदी में हमेशा हमेशा के लिए पड़े रहना पड़ता है। जो मनुष्य स्वयं दान करके स्वयं ही खाता है, कन्या के धन का भोग करता है, ब्राह्मण होकर मांस मदिरा का सेवन करता है, अहंकारी, पापी, झूठ बोलने वाले, द्वेष भाव रखने वाले को भी वैतरणी नदी में ही जीव काटते रहते हैं। वे चाहकर भी इस नदी को पार नहीं कर सकते। तब गरुड़ राज ने भगवान श्री हरि से पूछा कि हे प्रभु, इन दुखों से छूटने का कोई उपाय हो तो बताइए, ताकि मनुष्य का कल्याण हो सके। तब भगवान हरि ने कहा कि प्राणी मात्र को चाहिए कि वह जीवित रहते ही दान पुण्य करे, गोदान करे। जो मनुष्य जीवित रहते ही गाय का दान करता है, वही गाय मृत्यु के बाद उस जीवात्मा को वैतरणी नदी पार कराने के लिए आ जाती है। उस मार्ग में वृक्ष की छाया नहीं मिलती, पीने को पानी, खाने को भोजन नहीं मिलता, मार्ग दिखाने को कोई गुरु नहीं मिलता। पापी मनुष्य को कभी शीतल ठंडी वायु के थपेड़े सहने पड़ते हैं तो कभी बारह सूर्य की गर्मी की तपिश सहनी पड़ती है। कभी मार्ग में विषधर कांटे मिलते हैं तो कभी महाविषधर सर्प, कभी भयानक व्याघ्र, शेर, भेड़िए, कुत्ते भक्षण करते हैं। कहीं जहरीले बिच्छू उन्हें काटते हैं, कहीं अग्नि से जलाए जाते हैं, कहीं असीपत्र से काटे और छीले जाते हैं। यह मार्ग कई योजन लंबा चौड़ा होता है। इस मार्ग में कौवा, उल्लू, गिद्ध, मधुमक्खी, जहरीले मच्छर काटते रहते हैं। पूरे मार्ग में अंधे कुएं हैं, नुकीली कीलें बिछी हुई है। कहीं कहीं मार्ग में अंगीरों की बरसात होने लग जाती है, कहीं लोहे में व्रज गिरने लग जाते हैं, यकायक रुधिर की बरसात होने लगती है तो कभी शस्त्रों की बरसात होने लगती है तो कभी त्रिशूल और बाणों की बरसात होती है। यम मार्ग में पापी चीखते चिल्लाते हैं। उस मार्ग में पापी जीव पाश में बंधे हुए होते हैं, कोई अंकुश से खींचे होते हैं। यमदूत किसी की नासिका के अग्रभाग में पाश बांध कर खींचते हुए उसे लेकर जाते हैं तो किसी को कानों से बांध कर खींच कर लेकर जाते हैं। किसी के हाथ पैरों को लोहे के सलाखों से बांधकर घसीटते हुए लेकर जाते हैं तो किसी के सिर व पीठ पर कई कई किलो के पत्थर और लोहे का समूह बांध कर रख कर लेकर जाते हैं। तब यमदूत उन्हें कहते हैं कि तुमने जीवन काल में रहते कई बुरे पाप किए हैं तो तुम्हें यह सब तो भोगना ही पड़ेगा। तब गरुड़ राज ने भगवान हरि से पूछा कि हे प्रभु, इन सबसे बचने का उपाय बताइए। तब भगवान हरि बोले कि हे गरुड़, मनुष्य जीवन कई जन्मों के बाद कई पुण्य कर्म करने के बाद मिलता है, इसलिए प्राणियों को अपने जीवन काल में सदकर्म करना चाहिए, ब्राह्मणों की सेवा करनी चाहिए, गंगा जल का पान, तुलसी चरणामृत का पान करना चाहिए, सत्पुरुषों की सेवा करनी चाहिए, पशु पक्षियों की सेवा करनी चाहिए, गाय को हरा चारा खिलाना चाहिए, कुएं, तालाब, बावड़ी खुदवानी चाहिए, भागवत कथा रामायण का पाठ करवाना चाहिए, यज्ञ हवन तीर्थ स्नान ब्राह्मण की कन्या का कन्यादान करना चाहिए। अगर यह सब भी न हो सके तो मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की उत्पन्ना एकादशी अर्थात वैतरणी एकादशी का उपवास निर्जला रह कर करें। पूरे विधि विधान श्रद्धा भाव से इन एकादशी का व्रत करने से वह सब पापों से छूट जाता है। जो मार्गशीर्ष मास की इन दोनों एकादशी का व्रत करते हैं वे जीवन के सभी सुख व मरने के बाद वैतरणी नदी पार करने में उन्हें कोई कष्ट नहीं उठाना पड़ता। उनकी जीवात्मा बड़ी ही सुगमता से वैतरणी नदी को पार कर लेती है। आइए अब हम पवित्र पौराणिक पुण्यफल देने वाली कथा को सुनते हैं। दानव और देवता जब इस बात पर लड़ाई कर रहे थे कि किसे अमरता के अमृत का बड़ा हिस्सा मिलना चाहिए, तब भगवान विष्णु ने सोचा कि यदि दानव अमृत पी जाएंगे तो वे अमर हो जाएंगे। तब वे पृथ्वी स्वर्ग पर रहने वाले लोगों के लिए लगातार मुसीबत बन जाएंगे। फिर उन्हें रोकने का कोई रास्ता नहीं होगा। अतः मुझे ही कुछ करना चाहिए जिससे कि ये अमृत उन्हें पीने को न मिले। तब भगवान विष्णु ने एक मनमोहिनी युवती का रूप धारण किया और समुद्र से निकलते हुए अपने आसपास खड़े देवताओं और दानवों को मधुर मुस्कुराहट फेंकने लगे। दानव और देवता उस सुंदर युवती को देखकर लड़ाई करना भूल गए। आश्चर्यचकित होकर उसे देखने लगे। तभी आकाश में बिजली चमककर उस देवतुल्य सौंदर्य के कदमों में आकर समा गई। उस युवती ने कहा कि मेरा नाम मोहिनी है। उसकी आवाज़ बड़ी ही मधुर थी। सभी देवता और दानवों ने यह समझा कि यह मोहिनी समुद्र मंथन से प्रकट हुई है। लड़ाई फिर भी चल रही थी। अब यह लड़ाई इसलिए हो रही थी कि मोहिनी को कौन अपने साथ रखेगा। अब लड़ाई इस बात की होने लगी कि मोहिनी किसके साथ रहेगी, देवताओं के साथ या दैत्यों के साथ। फिर मोहिनी ने कहा कि अगर आप सभी सहमत हों तो मैं एक समाधान आप सबके सामने रखना चाहती हूँ। इसके द्वारा दोनों दल मेरा और मेरे अमृत का पान कर सकेंगे। मोहिनी इतनी आकर्षक लग रही थी कि शायद ही कोई देवता या दानव उसके प्रस्ताव को ठुकरा सकता। मोहिनी ने आगे कहा कि मुझे अमृत से भरी सुराही दे दो और मैं आप सभी में इसे बराबर बांट दूंगी। मोहिनी न तो देवता थी, न ही दैत्य थी और न ही असुर थी, इसलिए सभी ने उस पर भरोसा कर लिया कि यह निष्पक्ष न्याय करेगी। सभी सहमत हो गए। मोहिनी ने अमृत की सुराही को हाथ में लेकर नृत्य करना शुरू करा। वह बड़ी ही आकर्षक लग रही थी। सभी देवता, दानव, दैत्य उसकी सुंदर चाल और नृत्य को देख रहे थे।
मोहिनी ने अमृत बांटना शुरू किया। उस चतुर युवती ने नृत्य करते हुए जादुई तरीके से अमृत की सुराही को पानी की सुराही में बदल दिया, ताकि देवता असली सुराही से अमृत पी सके और दानव नकली सुराही से पानी पी सके। इस प्रकार सभी देवता अमृत पीने के कारण अमर हो गए। राहु नामक एक दानव को यह अनुभव हो गया कि कुछ गलत हो रहा है। मोहिनी द्वारा दानवों को दिए जा रहे धोखे की जांच करने के लिए उसने देवता का रूप धारण किया और सूर्य और चंद्रमा के बीच में जाकर बैठ गया। मोहिनी इस बात को समझ नहीं पाई। वह नृत्य करते हुए राहु के पास गई और उसे अमृत पिला दिया। राहु ने अमृत का एक घूंट पिया तो उसके संदेह की पुष्टि हो गई। मोहिनी दानवों को अमृत की जगह पानी पिलाकर धोखा दे रही थी। दूसरी तरफ सूर्य और चंद्रमा को यह पता चल गया कि यह राहु देवता नहीं बल्कि दानव है, तो वह जोर से चीखे कि यह देवता नहीं बल्कि देवता के वेश में एक दानव है, यह धोखा दे रहा है। इससे राहु क्रोधित हो गया। उसने अपना आकार बढ़ा लिया। उसने अपना मुंह खोला, सूर्य और चंद्रमा को निगल लिया, क्योंकि उन्होंने उसका भेद खोल दिया था। मोहिनी ने खुद को मूल अवतार में वापस परिवर्तित कर सभी को आश्चर्य में डाल दिया। उस सुंदर युवती की जगह स्वयं विष्णु भगवान खड़े थे। तब भगवान विष्णु ने अपने सुदर्शन चक्र से राहु का सर उसके शरीर से अलग कर दिया। उस दानव द्वारा निगले गए सूर्य और चंद्रमा को उसके गले से बाहर निकाल दिया। राहु मरा नहीं, क्योंकि उसने अमृत का घूंट पीकर वह अमर हो गया था, लेकिन उसका सिर उसके शरीर से हमेशा के लिए अलग हो गया। इस प्रकार उसका सिर राहु और शरीर केतु के रूप में पुकारा जाने लगा। उस दिन से राहु अपना प्रतिशोध लगातार सूर्य और चंद्रमा को निगल कर लेता है, जिसे हम ग्रहण कहते हैं। परंतु सिर्फ एक कटा हुआ सर होने के कारण सूर्य और चंद्रमा निरंतर उसके गले से बाहर आ जाते हैं। यही कारण है कि ग्रहण कुछ क्षणों के लिए ही होता है। श्री विष्णु सहस्त्र नामावली। ओम विस्मसे नमः, ओम विष्णवे नमः, ओम वष्टकाराय नमः, ओम भूत भव्य भवत प्रभय नमः, ओम भूतकृते नमः, ओम भूतभृते नमः, ओम भावाय नमः, ओम भूतात्मने नमः, ओम भूतभावनाय नमः, ओम भूतात्मने नमः, ओम परमात्मने नमः, ओम मुक्तानां परमाय गतिये नमः, ओम अव्यय नमः, ओम पुरुषाय नमः, ओम साक्षिणे नमः, ओम क्षेत्रगाय नमः, ओम अक्षराय नमः, ओम योगाय नमः, ओम योगाविदा नेत्राय नमः, ओम प्रधान पुरुषाय नमः, ओम नारसिंह वपुषे नमः, ओम श्रीमते नमः, ओम केशवाय नमः, ओम पुरुषोत्तमाय नमः, ओम सर्वेस्मै नमः, ओम शवाय नमः, ओम शिवाय नमः, ओम स्थाणवे नमः, ओम भूतादय नमः, ओम निधये व्यवाय नमः, ओम संभवाय नमः, ओम भावनाय नमः, ओम भद्रे नमः, ओम प्रभवाय नमः, ओम प्रभवे नमः, ओम ईश्वराय नमः, ओम स्वयंभुवे नमः, ओम शंभवे नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम पुष्कराक्षाय नमः, ओम महास्वयनाय नमः, ओम अनादिनिधनाय नमः, ओम धात्रे नमः, ओम विधात्रे नमः, ओम धात्वाय नमः, ओम उत्तमाय नमः, ओम अप्रेमियाय नमः, ओम ऋषिकेशाय नमः, ओम पद्मनाभाय नमः, ओम अमर प्रभवे नमः, ओम विश्वकर्मणे नमः, ओम मनवे नमः, ओम तष्टाय नमः, ओम स्तविष्टाय नमः, ओम स्तवीराय दुब्राय नमः, ओम अग्रहाय नमः, ओम शाश्वताय नमः, ओम कृष्णाय नमः, ओम लोहिताक्षाय नमः, ओम प्रतर्दनाय नमः, ओम प्रभुताय नमः, ओम त्रिकुपदामने नमः, ओम पवित्राय नमः, ओम मंडलपराय नमः, ओम ईशानाय नमः, ओम प्रणाय नमः, ओम प्रणाय नमः, ओम ज्येष्ठाय नमः, ओम ज्येष्ठाय नमः, ओम श्रेष्ठाय नमः, ओम प्रजापतये नमः, ओम हिरण्यगर्भाय नमः, ओम भूगर्भाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम मधुसूदनाय नमः, ओम ईश्वराय नमः, ओम विक्रमणे नमः, ओम धन्वने नमः, ओम मेधाविने नमः, ओम विक्रमाय नमः, ओम क्रमाय नमः, ओम अनुत्तमाय नमः, ओम दुरादर्शाय नमः, ओम कृतिकाय नमः, ओम कृतिये नमः, ओम आत्मवते नमः, ओम सुरेशाय नमः, ओम शरणाय नमः, ओम शर्मणे नमः, ओम विश्वरेतसे नमः, ओम प्रजाभवाय नमः, ओम अहने नमः, ओम समसराय नमः, ओम व्यालाय नमः, ओम प्रत्याय नमः, ओम सर्वदर्शनाय नमः, ओम अजाय नमः, ओम सर्वेश्वराय नमः, ओम सिद्धाय नमः, ओम सिद्धिये नमः, ओम सर्वादय नमः, ओम अच्युताय नमः, ओम वृषाकपिये नमः, ओम अमेयात्मने नमः, ओम सर्वयोगी विनिसुताय नमः, ओम वसवे नमः, ओम वसुमनसे नमः, ओम सत्याय नमः, ओम समात्मने नमः, ओम समितयाय नमः, ओम समाय नमः, ओम अमोधाय नमः, ओम पुंडरीकाक्षाय नमः, ओम वश्यकर्मणे नमः, ओम वृषाकतिये नमः, ओम रुद्राय नमः, ओम बहुशीर्षे नमः, ओम प्रभवे नमः, ओम विश्वयोनिये नमः, ओम शुचिवसवे नमः, ओम अमृताय नमः, ओम शाश्वत स्थाणवे नमः, ओम वरारोहाय नमः, ओम महातपसे नमः, ओम सर्वगाय नमः, ओम सर्वविद्वान्वे नमः, ओम विश्वसेनाय नमः, ओम जनार्दनाय नमः, ओम वेदाय नमः, ओम वेदविदे नमः, ओम अवड्डाय नमः, ओम वेदर्डाय नमः, ओम वेदविदे नमः, ओम कविये नमः, ओम लोकाध्यक्षाय नमः, ओम सुराध्यक्षाय नमः, ओम धर्माध्यक्षाय नमः, ओम कृतागतियाय नमः, ओम चतुरात्मने नमः, ओम चतुर्विभाय नमः, ओम चतुर्दृष्टाय नमः, ओम चतुर्भुजाय नमः, ओम भाजनिष्णवे नमः, ओम भोजनाय नमः, ओम भोक्त्रे नमः, ओम सहिष्णुवे नमः, ओम जगदिदाय नमः, ओम अनिध्याय नमः, ओम विजयाय नमः, ओम जैत्रे नमः, ओम विश्वयोनिये नमः, ओम पुनर्वसवे नमः, ओम उपेंद्राय नमः, ओम वामनाय नमः, ओम पांचवे नमः, ओम अमोधाय नमः, ओम शुचिये नमः, ओम उज्जिताय नमः, ओम अतिनिद्राय नमः, ओम संग्रहाय नमः, ओम सगार्य नमः, ओम धदात्मने नमः, ओम नियमाय नमः, ओम यमाय नमः, ओम वेदाय नमः, ओम वेदाय नमः, ओम सदायोगिने नमः, ओम वृद्धने नमः, ओम माधवाय नमः, ओम मधुवे नमः, ओम अतिनिद्राय नमः, ओम महामायाय नमः, ओम महा उत्साय नमः, ओम महाबलयाय नमः, ओम महाबुधिये नमः, ओम महावीर्याय नमः, ओम महाशक्तिये नमः, ओम महादूतिये नमः, ओम अनिदेश्य वपुषे नमः, ओम श्रीमते नमः, ओम अमेयात्मने नमः, ओम महादीदृशे नमः, ओम विश्वासाय नमः, ओम महीभद्रे नमः, ओम श्रीनिवासाय नमः, ओम सतां गतिये नमः, ओम अनिरुद्धाय नमः, ओम सुरानंदाय नमः, ओम गोविंदाय नमः, ओम गोविंदाम पतिये नमः, ओम मरुचे नमः, ओम दमनाय नमः, ओम हंसाय नमः, ओम सुपर्णाय नमः, ओम भुजगोत्तमाय नमः, ओम हिरण्यनाभाय नमः, ओम सुतपसे नमः, ओम पद्मनाभाय नमः, ओम प्रजापतिये नमः, ओम अमितवे नमः, ओम सर्वदशे नमः, ओम सिंहाय नमः, ओम संधात्रे नमः, ओम सधिमते नमः, ओम स्त्राय नमः, ओम अजाय नमः, ओम दुर्मर्षणाय नमः, ओम शास्त्रे नमः, ओम विश्वतात्मने नमः, ओम सुराधिने नमः, ओम गुरुवे नमः, ओम गुरुत्तमाय नमः, ओम धामने नमः, ओम सत्याय नमः, ओम सत्यपराक्रमाय नमः, ओम निमिषाय नमः, ओम अनिमिषाय नमः, ओम स्त्रिगुणे नमः, ओम अस्ते उदारदिये नमः, ओम अग्रणे नमः, ओम ग्रामीणे नमः, ओम श्रीमते नमः, ओम न्यायाय नमः, ओम नेत्रे नमः, ओम समीरणाय नमः, ओम सहस्त्रमुदने नमः, ओम विश्वात्मने नमः, ओम सहस्त्राक्षाय नमः, ओम सहस्त्रपदे नमः, ओम आवर्तनाय नमः, ओम निवृत्तात्मने नमः, ओम संवृताय नमः, ओम संप्रतदनाय नमः, ओम अह सवर्तकाय नमः, ओम वैनय नमः, ओम अनिलाय नमः, ओम धरणीधराय नमः, ओम सुप्रसादाय नमः, ओम प्रसन्नात्मने नमः, ओम विश्वदृशे नमः, ओम विश्वभुजे नमः, ओम विभवे नमः, ओम सतकते नमः, ओम सत्यकृताय नमः, ओम साधवे नमः, ओम जैने नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम नरियाय नमः, ओम असंख्याय नमः, ओम अप्रमेयात्मने नमः, ओम विशिष्टाय नमः, ओम शिष्टकते नमः, ओम शुचिये नमः, ओम सिद्धार्थाय नमः, ओम सिद्धि संकल्पाय नमः, ओम सिद्धिदाय नमः, ओम सिद्धि साधनाय नमः, ओम वृषाहिने नमः, ओम वृषभाय नमः, ओम विष्णुनाय नमः, ओम विश्वपर्वणे नमः, ओम वृषधराय नमः, ओम वर्धनाय नमः, ओम वर्धमानाय नमः, ओम विविक्ताय नमः, ओम श्रुतिसागराय नमः, ओम सुभुजाय नमः, ओम दुर्धराय नमः, ओम वाग्मने नमः, ओम महेंद्राय नमः, ओम वसुदाय नमः, ओम वसवे नमः, ओम नैकरूपाय नमः, ओम वैद्यरूपाय नमः, ओम शिपिविष्टाय नमः, ओम प्रकाशनाय नमः, ओम ज्योतिषे ज्योतिधराय नमः, ओम प्रकाशात्मने नमः, ओम प्रतापनाय नमः, ओम हृदय नमः, ओम स्पष्टशाय नमः, ओम मंत्राय नमः, ओम चंद्राशिवे नमः, ओम भास्कर द्वितीय नमः, ओम अमृता शुद्धभवाय नमः, ओम भानवे नमः, ओम शशबिंदुवे नमः, ओम सुरेशाय नमः, ओम औषधाय नमः, ओम जगत सेतुवे नमः, ओम सत्य धर्म पराक्रमाय नमः, ओम भूत भव्य भवनाथाय नमः, ओम पवनाय नमः, ओम पावनाय नमः, ओम अनियाय नमः, ओम कामधने नमः, ओम कामकते नमः, ओम कांताय नमः, ओम कामाय नमः, ओम कामप्रदाय नमः, ओम प्रभुवे नमः, ओम युगाधिगते नमः, ओम युगावर्ताय नमः, ओम नेकमाय नमः, ओम महाशनाय नमः, ओम अदृश्याय नमः, ओम अव्यक्ताय रूपाय नमः, ओम सहस्त्रजिते नमः, ओम अनंतजिते नमः, ओम इष्टाय नमः, ओम अविष्टाय नमः, ओम शिष्टेशाय नमः, ओम शिखंडिने नमः, ओम नहुषाय नमः, ओम वृक्षाय नमः, ओम क्रोधधने नमः, ओम क्रोधकत कतरे नमः, ओम विश्वभावे नमः, ओम महीधराय नमः, ओम अच्युताय नमः, ओम प्रथिताय नमः, ओम प्राणाय नमः, ओम प्राणदाय नमः, ओम वसुवनुजाय नमः, ओम अपानिधिये नमः, ओम अधिष्ठानाय नमः, ओम ब्रह्मताय नमः, ओम प्रतिष्ठिताय नमः, ओम स्कंदाय नमः, ओम स्कंधराय नमः, ओम दुर्याय नमः, ओम वरदाय नमः, ओम वाहुवहनाय नमः, ओम वासुदेवाय नमः, ओम वृद्वान्वे नमः, ओम आदिदेवाय नमः, ओम पुरंदाय नमः, ओम अशोकाय नमः, ओम तारणाय नमः, ओम ताराय नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम शौर्ये नमः, ओम जनेश्वराय नमः, ओम अनुकूलाय नमः, ओम शतावर्ताय नमः, ओम पद्मिने नमः, ओम पद्मनिवेशनाय नमः, ओम पद्मनाभाय नमः, ओम अरविंदाक्षाय नमः, ओम पद्मगर्भाय नमः, ओम शरीभूते नमः, ओम महिदे नमः, ओम वृद्धाय नमः, ओम विदात्मने नमः, ओम महाशाय नमः, ओम गरुड़ध्वजाय नमः, ओम अतुलाय नमः, ओम शर्भाय नमः, ओम भीमाय नमः, ओम समेगाय नमः, ओम हविहरिये नमः, ओम सर्वलक्षण लक्षणाय नमः, ओम लक्ष्मीवते नमः, ओम समितिजाय नमः, ओम विक्षराय नमः, ओम रोहिताय नमः, ओम मार्गाय नमः, ओम हेतवे नमः, ओम दामोदराय नमः, ओम सहाय नमः, ओम महीधराय नमः, ओम महाभागाय नमः, ओम वेगवते नमः, ओम अमिताशनाय नमः, ओम उद्भवाय नमः, ओम शोभणाय नमः, ओम देवाय नमः, ओम श्रीगर्भाय नमः, ओम परमेश्वराय नमः, ओम कर्णाय नमः, ओम कारणाय नमः, ओम कतरे नमः, ओम विकतरे नमः, ओम गहनाय नमः, ओम गुहाय नमः, ओम विस्ताय नमः, ओम विस्तानाय नमः, ओम संस्थानाय नमः, ओम स्थानधाय नमः, ओम दुर्हाय नमः, ओम परमेद्य नमः, ओम परम स्पष्टाय नमः, ओम तुष्टाय नमः, ओम पुष्टाय नमः, ओम शुभेषणाय नमः, ओम रामाय नमः, ओम विरामाय नमः, ओम वृजसे नमः, ओम मार्गाय नमः, ओम नयाय नमः, ओम नयाय नमः, ओम अनयाय नमः, ओम वीर्याय नमः, ओम शक्तिमता शिष्टाय नमः, ओम धर्माय नमः, ओम धर्म विद्युत्तमाय नमः, ओम वैकुंठाय नमः, ओम पुरुषाय नमः, ओम प्राणाय नमः, ओम प्राणदाय नमः, ओम प्रणवाय नमः, ओम पृथ्वे नमः, ओम हिरण्यगर्भाय नमः, ओम शत्रुधनाय नमः, ओम व्याप्ताय नमः, ओम वाय्ये नमः, ओम अदोषजाय नमः, ओम ऋतवे नमः, ओम सुदर्शनाय नमः, ओम कालाय नमः, ओम परमेष्ठिने नमः, ओम परिग्रहाय नमः, ओम उग्रहाय नमः, ओम सहस्राय नमः, ओम दक्षाय नमः, ओम विश्रामाय नमः, ओम विश्वदक्षिणाय नमः, ओम विस्ताराय नमः, ओम स्तविस्तरणाय नमः, ओम प्रवणाय नमः, ओम बीजव्यवाय नमः, ओम अर्थाय नमः, ओम अनर्थाय नमः, ओम महाकोशाय नमः, ओम महाभोगाय नमः, ओम महाधनाय नमः, ओम अनिवीर्णाय नमः, ओम स्तविष्टाय नमः, ओम अभुवे नमः, ओम धर्मपूयाय नमः, ओम महामखाय नमः। ओम नक्षत्रनेमीय नमः। ओम नक्षत्रिणे नमः। ओम शमाय नमः। ओम श्यामाय नमः। ओम समेहनाय नमः। ओम यज्ञाय नमः। ओम इज्जाय नमः। ओम महेजाय नमः। ओम कृतवे नमः। ओम सत्राय नमः। ओम सताम गतिये नमः। ओम सर्वदर्शिने नमः। ओम विमुक्तात्मने नमः। ओम सर्वगाय नमः। ओम गानाय उत्तमाय नमः। ओम सुव्रताय नमः। ओम सुमुखाय नमः। ओम सुषमाय नमः। ओम सुघोषाय नमः। ओम सुखदाय नमः। ओम सुहृदय नमः। ओम मनोहराय नमः। ओम जितकोधाय नमः। ओम वीरभावे नमः। ओम विदारणाय नमः। ओम स्वापनाय नमः। ओम सवशाय नमः। ओम व्यापिने नमः। ओम नेकात्मने नमः। ओम नेकम कृते नमः। ओम वस्त्राय नमः। ओम वस्त्राय नमः। ओम वस्तिने नमः। ओम रत्नगर्भाय नमः। ओम धनेश्वराय नमः। ओम धर्मगुपे नमः। ओम धर्मकर्ते नमः। ओम धर्मिणे नमः। ओम सते नमः। ओम असते नमः। ओम शर्याय नमः। ओम अक्षराय नमः। ओम विज्ञात्रे नमः। ओम सहस्राक्षवे नमः। ओम विधात्रे नमः। ओम कृतलक्षणाय नमः। ओम गभस्ति नेमी नमः। ओम स्तस्ताय नमः। ओम सिंहाय नमः। ओम भूतमहेश्वराय नमः। ओम आदिदेवाय नमः। ओम महादेवाय नमः। ओम देवेशाय नमः। ओम देवभूतगुरुवे नमः। ओम उत्तस्मै नमः। ओम गोप्ते नमः। ओम गोप्ते नमः। ओम ज्ञानगम्याय नमः। ओम पुरातनाय नमः। ओम शरीभूतभृते नमः। ओम भोक्त्रे नमः। ओम कपीन्द्राय नमः। ओम भूरिदक्षिणाय नमः। ओम सोमपाय नमः। ओम अमृतपाय नमः। ओम सोमाय नमः। ओम पुरुजिते नमः। ओम पुरुषोत्तमाय नमः। ओम विनयाय नमः। ओम जयाय नमः। ओम सत्यसंथाय नमः। ओम दर्शाय नमः। ओम सात्वतपत्ये नमः। ओम जीवाय नमः। ओम विनीता साक्षिणे नमः। ओम मुकुंदाय नमः। ओम अमित विक्रमाय नमः। ओम अम्भोनिधिये नमः। ओम अनंतात्मने नमः। ओम महोदधिशाय नमः। ओम अंतकाय नमः। ओम अजाय नमः। ओम महाहार्य नमः। ओम स्वभावाय नमः। ओम जितामित्राय नमः। ओम प्रमोदनाय नमः। ओम आनंदाय नमः। ओम नंदनाय नमः। ओम नंदाय नमः। ओम सत्यधर्माय नमः। ओम त्रिविक्रमाय नमः। ओम ऋषि कपिलाचार्य नमः। ओम कृतिकाय नमः। ओम मेदिनीपतये नमः। ओम त्रिपदाय नमः। ओम त्रिदशदक्षाय नमः। ओम महाशंगाय नमः। कृतांत कृते नमः। ओम महावराहाय नमः। ओम गोविंदाय नमः। ओम सुषेणाय नमः। ओम कनका आगिदिने नमः। ओम गुहाय नमः। ओम गंभीराय नमः। ओम गहनाय नमः। ओम गुप्ताय नमः। ओम चक्र गदाधार्य नमः। ओम वैसे नमः। ओम सडाय नमः। ओम अजिताय नमः। ओम कृष्णाय नमः। ओम द्रोणाय नमः। ओम संकर्षणायाच्युताय नमः। ओम वरुणाय नमः। ओम वारुणाय नमः। ओम वृक्षाय नमः। ओम पुष्पराक्षाय नमः। ओम महामनसे नमः। ओम भगवते नमः। ओम भगवतने नमः। ओम आनंदिने नमः। ओम वनमालिने नमः। ओम हलायुधाय नमः। ओम आदित्याय नमः। ओम ज्योतिरादित्याय नमः। ओम सहिष्णुवे नमः। ओम गतिसतमाय नमः। ओम नमः, ओम खंड परुषे नमः, ओम दारुणाय नमः, ओम द्रविड़ प्रदाय नमः, ओम दिव्य स्पर्शे नमः, ओम सर्वद्रव्यवसाय नमः, ओम वासिस्ते अयुनुजाय नमः, ओम त्रिसामने नमः, ओम सामगाय नमः, ओम सामने नमः, ओम निवर्णाय नमः, ओम बीजाय नमः, ओम बीजाय नमः, ओम संन्यासकृते नमः, ओम शमाय नमः, ओम शांताय नमः, ओम निष्ठाय नमः, ओम शांते नमः, ओम परायणाय नमः, ओम शुभाडाय नमः, ओम शांतिदाय नमः, ओम दृष्टे नमः, ओम कुमुदाय नमः, ओम कुबलेशाय नमः, ओम गोहिताय नमः, ओम गुप्ते नमः, ओम गोप्त्रे नमः, ओम वृक्षवाक्षाय नमः, ओम वृक्षप्रियाय नमः, ओम अनिवर्तिने नमः, ओम निवृतात्मने नमः, ओम संश्रिते नमः, ओम क्षेमकृते नमः, ओम शिवाय नमः, श्रीवत्सवक्षसे नमः, ओम श्री वासाय नमः, ओम श्रीपतये नमः, ओम श्रीमतावर्याय नमः, ओम श्रीदाय नमः, ओम श्रीशाय नमः, ओम श्रीनिवासाय नमः, ओम श्रीनिधिये नमः, ओम श्री विभावना नमः, ओम श्रीधराय नमः, ओम श्रीकराय नमः, ओम श्री शेषे नमः, ओम श्रीमते नमः, ओम लोकश्राय नमः, ओम लोकत्रियाश्रयाय नमः, ओम सहसाय नमः, ओम सैडाय नमः, ओम शतानंदाय नमः, ओम नंदिने नमः, ओम ज्योति गणेश्वराय नमः, ओम विजितात्मने नमः, ओम अविधियात्मने नमः, ओम सत्कर्तिये नमः, ओम सिन संशिनाय नमः, ओम उदीर्णाय नमः, ओम सर्वतुष्ट चक्षुषे नमः, ओम अनिशाय नमः, ओम शाश्वत स्थिराय नमः, ओम भूषियाय नमः, ओम भूषणाय नमः, ओम भूते नमः, ओम विशोकाय नमः, ओम शोकनाशनाय नमः, ओम अचिष्मते नमः, ओम अचिताय नमः, ओम कुंभाय नमः, ओम विशुद्धात्मने नमः, ओम विशोधनाय नमः, ओम अनिरुद्धाय नमः, ओम अप्रतीर्थाय नमः, ओम प्रदुम्नाय नमः, ओम अमित विक्रमाय नमः, ओम काल निमिधने नमः, ओम वीर्याय नमः, ओम शौर्ये नमः, ओम शूरजनेश्वराय नमः, ओम त्रिलोकात्मने नमः, ओम त्रिलोकेशाय नमः, ओम केशवाय नमः, ओम केशुदय नमः, ओम हरिये नमः, ओम कामदेवाय नमः, ओम कामपालाय नमः, ओम कामिने नमः, ओम कांताय नमः, ओम कृतागमाय नमः, ओम अनिदेशवपुषे नमः, ओम विष्णु नमः, ओम वीर्याय नमः, ओम अनंताय नमः, ओम धनंजयाय नमः, ओम ब्रह्मणाय नमः, ओम ब्रह्मकते नमः, ओम ब्रह्मिणे नमः, ओम ब्रह्मिणे नमः, ओम ब्रह्मविदाय नमः, ओम ब्रह्मविदे नमः, ओम ब्रह्मणाय नमः, ओम ब्रह्मिणे नमः, ओम ब्रह्मज्ञाय नमः, ओम ब्राह्मण प्रियाय नमः, ओम महाकर्माय नमः, ओम महाकर्मिणे नमः, ओम महातेजसे नमः, ओम महोर्गाय नमः, ओम महाकत्वे नमः, ओम महायज्ञे नमः, ओम महायज्ञाय नमः, ओम महाहविषे नमः, ओम स्तव्याय नमः, ओम स्तप्रियाय नमः, ओम स्तोत्राय नमः, ओम स्तुते नमः, ओम स्तुते नमः, ओम रणप्रियाय नमः, ओम पुण्याय नमः, ओम पुर्यते नमः, ओम पुण्याय नमः, ओम पुण्यकीर्तिये नमः, ओम अनामयाय नमः, ओम मनोजवाय नमः, ओम तीर्थकराय नमः, ओम वसुरेसे नमः, ओम वसुप्रदाय नमः, ओम वसुप्रदाय नमः, ओम वसुदेवाय नमः, ओम वसवे नमः, ओम वसुमनसे नमः, ओम हविषे नमः, ओम सद्गतिये नमः, ओम सत्कतिये नमः, ओम सताय नमः, ओम सद्भूतिये नमः, ओम सत्परायणाय नमः, ओम सूरसेनाय नमः, ओम यदुश्रेष्ठाय नमः, ओम शनिवासाय नमः, ओम सुवामुनियाय नमः, ओम भूतावासाय नमः, ओम वासुदेवाय नमः, ओम सर्वसुनीलियाय नमः, ओम अनिलाय नमः, ओम दृप्तये नमः, ओम द्रप्ताय नमः, ओम द्रप्ताय नमः, ओम दुर्धराय नमः, ओम अपराजिताय नमः, ओम विश्वमूर्ते नमः, ओम महामूर्तिये नमः, ओम दित्यमूर्तिये नमः, ओम अमितमूर्तिये नमः, ओम अनेकमूर्तिये नमः, ओम अव्यक्ताय नमः, ओम शतमूर्तिये नमः, ओम शतानियाय नमः, ओम एकस्मने नमः, ओम नेकाय नमः, ओम सवाय नमः, ओम काय नमः, ओम कस्मे नमः, ओम यस्मे नमः, ओम तस्मै नमः, पदयानुत्तमाय नमः, ओम लोकबंधवे नमः, ओम लोकनाथाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम भक्तवत्सलाय नमः, ओम स्वर्णवर्णाय नमः, ओम हेमडाय नमः, ओम वरडाय नमः, ओम चंदना अग्निग्ने नमः, ओम वृद्धने नमः, ओम विषमाय नमः, ओम शून्याय नमः, ओम घृताशिषे नमः, ओम अचलाय नमः, ओम चलाय नमः, ओम अमानिने नमः, ओम मानदाय नमः, ओम मान्याय नमः, ओम लोकस्वामिने नमः, ओम त्रिलोकदृशे नमः, ओम सुमेधसे नमः, ओम मेधजाय नमः, ओम धन्याय नमः, ओम सत्यमेधसे नमः, ओम धराधराय नमः, ओम तेजोवृक्षाय नमः, ओम श्रुतिधराय नमः, ओम सर्वशस्त्रभूतां वरयाय नमः, ओम प्रग्रहाय नमः, ओम निग्रहाय नमः, ओम व्यग्राय नमः, ओम नेघशंखाय नमः, ओम गदाग्रजाय नमः, ओम चतुर्मूर्तिये नमः, ओम चतुर्भावे नमः, ओम चतुर्व्यूहाय नमः, ओम चतुर्गतिये नमः, ओम चतुरात्मने नमः, ओम चतुर्भावाय नमः, ओम चतुर्वेदविदे नमः, ओम एकपदे नमः, ओम समावर्ताय नमः, ओम अनिवर्तात्मने नमः, ओम दुर्जराय नमः, ओम दुरातिक्रमाय नमः, ओम दुर्लभाय नमः, ओम दुर्गमाय नमः, ओम दुर्गाय नमः, ओम दुरावसाय नमः, ओम दुराधिने नमः, ओम शुभाडाय नमः, ओम लोकसारडाय नमः, ओम सुतंतवे नमः, ओम तंतुवर्धनाय नमः, ओम इंद्रकर्मणे नमः, ओम महाकर्मणे नमः, ओम कृतकर्मणे नमः, ओम कथागमाय नमः, ओम उद्भवाय नमः, ओम सुंदराय नमः, ओम सुंदराय नमः, ओम रत्नाभाय नमः, ओम सुलोचनाय नमः, ओम अकार्ये नमः, ओम वाजसनाय नमः, ओम शंगिने नमः, ओम जयंताय नमः, ओम सर्वविजयने नमः, ओम स्वर्णबिंदवे नमः, ओम अशोभ्याय नमः, ओम सर्ववागीश्वराय नमः, ओम महाहिताय नमः, ओम महागर्ताय नमः, ओम महाभूताय नमः, ओम महानिधिये नमः, ओम कुमुदाय नमः, ओम कुंदराय नमः, ओम कुंदाय नमः, ओम प्रजनाय नमः, ओम पावनाय नमः, ओम अनिलाय नमः, ओम अमितशाय नमः, ओम अमितवपुषे नमः, ओम सर्वगाय नमः, ओम सर्वतोमुखाय नमः, ओम सुलभाय नमः, ओम सुव्रताय नमः, ओम सिद्धाय नमः, ओम शत्रुजिते नमः, ओम शत्रुतापनाय नमः, ओम निग्रोधाय नमः, ओम उदुम्बराय नमः, ओम अश्वत्थाय नमः, ओम चाणुनाद निषूदनाय नमः, ओम सहस्रार्चिषे नमः, ओम सप्तजीवाय नमः, ओम सप्तदशे नमः, ओम सप्तवाहनाय नमः, ओम अमितमूर्तिये नमः, ओम अनधाय नमः, ओम अचित्याय नमः, ओम भरगते नमः, ओम भयनाशनाय नमः, ओम अणवे नमः, ओम बृहते नमः, ओम कृष्णाय नमः, ओम स्थूलाय नमः, ओम गुणभूते नमः, ओम निर्गुणाय नमः, ओम महते नमः, ओम अधताय नमः, ओम सदताय नमः, ओम सहस्याय नमः, ओम प्रागवंशाय नमः, ओम वंशवर्धनाय नमः, ओम भारभूते नमः, ओम कथिताय नमः, ओम योगिने नमः, ओम योगीशाय नमः, ओम सर्वकामदाय नमः, ओम अष्टमाय नमः, ओम शमिणाय नमः, ओम श्यामाय नमः, ओम सुपर्णाय नमः, ओम वायुवाहिनाय नमः, ओम धनुधर्याय नमः, ओम धनुवेदाय नमः, ओम दंडाय नमः, ओम दमित्रे नमः, ओम दमाय नमः, ओम अपराजिताय नमः, ओम सर्वसहाय नमः, ओम नियंत्रे नमः, ओम अनियमाय नमः, ओम यमाय नमः, ओम सत्विवते नमः, ओम सत्विकाय नमः, ओम सत्याय नमः, ओम सत्यधर्मपरायणाय नमः, ओम अभिप्रायाय नमः, ओम प्रियाय नमः, ओम अहाय नमः, ओम प्रियकते नमः, ओम प्रीतिवर्धनाय नमः, ओम विहासगत्ये नमः, ओम ज्योतिषे नमः, ओम सुरुचय नमः, ओम हुतभुजे नमः, ओम विभुवे नमः, ओम रविये नमः, ओम विरोचनाय नमः, ओम सूर्याय नमः, ओम सावित्रे नमः, ओम रविलोचनाय नमः, ओम अनंताय नमः, ओम उद्भुजे नमः, ओम भोक्त्रे नमः, ओम सुखदाय नमः, ओम नेकजाय नमः, ओम अग्रजाय नमः, ओम अनिविण्याय नमः, ओम सदामर्षिणे नमः, ओम लोकाधिष्ठानाय नमः, ओम अद्भुताय नमः, ओम सनातने नमः, ओम सनातनतमाय नमः, ओम कपिलाय नमः, ओम कपिये नमः, ओम अप्याय नमः, ओम स्वस्तिदाय नमः, ओम स्वस्तिकते नमः, ओम स्वस्तिस्य नमः, ओम स्वस्तिये नमः, ओम स्वस्तिभुजे नमः, ओम स्वस्ति दक्षिणाय नमः, ओम अरोद्राय नमः, ओम कुंडलिने नमः, ओम चक्रणे नमः, ओम विक्रमणे नमः, ओम उज्जित शासनाय नमः, ओम शब्दातिगाय नमः, ओम शब्द सहाय नमः, ओम शिशिराय नमः, ओम शर्वीकराय नमः, ओम अक्रूराय नमः, ओम पेशलाय नमः, ओम दक्षाय नमः, ओम दक्षिणेशे नमः, ओम शमिणावराय नमः, ओम विद्युत्तमाय नमः, ओम वीतभाय नमः, ओम पुण्यश्रवण कीर्तनाय नमः, ओम उतारणाय नमः, ओम दुष्कृतिघ्ने नमः, ओम पुण्याय नमः, ओम दुख सपनाशनाय नमः, ओम वृद्धने नमः, ओम रक्षणाय नमः, ओम सदियो नमः, ओम जीवनाय नमः, ओम पर्यवस्थिनाय नमः, ओम अनंत रूपाय नमः, ओम अनंत श्रिय नमः, ओम जितमन्यवे नमः, ओम महापहाय नमः, ओम चतुस्त्राय नमः, ओम गंभीरात्मने नमः, ओम विदिशाय नमः, ओम व्यादिशाय नमः, ओम दिशाय नमः, ओम अनादे नमः, ओम भूर्भुवः स्वः नमः, ओम लक्ष्मी नमः, ओम सुवीराय नमः, ओम रुचिरागदाय नमः, ओम जननाय नमः, ओम जन जन्मादय नमः, ओम भीमाय नमः, ओम भीम पराक्रमाय नमः, ओम आधार निलयाय नमः, ओम अधात्रे नमः, ओम पुष्पहासाय नमः, ओम प्रजागर्याय नमः, ओम ऊर्ध्वगाय नमः, ओम सत्पथाचार्याय नमः, ओम प्राणदाय नमः, ओम प्रणवाय नमः, ओम प्रणाय नमः, ओम प्रमणाय नमः, ओम प्राणनिलयाय नमः, ओम प्राणभूते नमः, ओम प्राणजीवनाय नमः, ओम तत्वाय नमः, ओम तत्विदे नमः, ओम एकात्मने नमः, ओम जन्म मृत्यु जरातिगाय नमः, ओम भूर्भुवः स्वरेवे नमः, ओम ताराय नमः, ओम सवित्रे नमः, ओम प्रपीतामहाय नमः, ओम यज्ञाय नमः, ओम यज्ञपते नमः, ओम यज्ञने नमः, ओम यगडाय नमः, ओम यज्ञवाहिनाय नमः, ओम यज्ञभूते नमः, ओम यज्ञते नमः, ओम यज्ञिने नमः, ओम यज्ञभुजे नमः, ओम यज्ञ साधनाय नमः, ओम यज्ञांतगते नमः, ओम यज्ञ गुहाय नमः, ओम अन्नाय नमः, ओम अनादाय नमः, ओम आत्मयोनिये नमः, ओम सहजाताय नमः, ओम वैखानाय नमः, ओम साम गायनाय नमः, ओम देवकी नंदनाय नमः, ओम तुष्टे नमः, ओम क्षितिशाय नमः, ओम पापनाशनाय नमः, ओम शंखभूते नमः, ओम नंदकीने नमः, ओम चक्रिणे नमः, ओम शाकधन्वने नमः, ओम गदाधराय नमः, ओम रथागपाणाय नमः, ओम अशोभ्याय नमः, ओम सर्वप्रहरणाय युद्धाय नमः। इति श्री महाभारते अनुशासन पर्वणि श्री विष्णु सहस्त्रनामावली संपूर्णा। जय हो विष्णु भगवान की।